तो Aaj hum log paneer ghotala banaenge. ये सूरत का एक स्ट्रीट फूड है, बहुत ही ज़्यादा फेमस है और बनाने में बहुत ही आसान है। लगभग 10 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है और इसको आप पाव के साथ, पराठे के साथ, कुलचे के साथ या रोटी के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। साथ ही में आपको इस वीडियो के लास्ट में एक बहुत ही स्पेशल किचन टिप मिलेगी। इस वीडियो से रिलेटेड नहीं है, बिल्कुल अलग है और बहुत ही ज़्यादा वो यूज़फुल रहेगी आप लोगों के लिए। तो चलिए देखते हैं कि हमें ये पनीर घोटाला किस तरीके से बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में लगभग दो बड़े चम्मच जितना ऑयल हमने डाल लिया है। यहाँ पर हम बहुत थोड़ा सा ही ऑयल का इस वक्त यूज़ करेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद में लगभग थोड़ा सा एक छोटा चम्मच जितना हमने जीरा इसमें ऐड कर दिया है। जीरे को हल्का सा हम भून लेंगे इस तरीके से और इसी के साथ में थोड़ी सी हींग भी हमने ऐड कर दी है। हींग से बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है। अगर आप चाहें तो इसमें प्याज लहसुन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर प्याज और लहसुन दोनों में से ही किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं किया है।
इसके बाद में हम लोग इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। लगभग आधा छोटा चम्मच ही मैंने हल्दी पाउडर का यहाँ पर यूज़ किया है। और हल्दी को हल्का सा पकाने के बाद में थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। ये इसलिए ऐड किया है जिससे कि हमारा जो पनीर घोटाला है उसका जो कलर है वो काफ़ी अच्छा आ जाएगा। इसके बाद में हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को एकदम बारीक सा चॉप कर लिया है। आप चाहें तो मिक्सी में इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं, इसका पेस्ट भी बनाया जा सकता है। और एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च को भी हमने इसी तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब इन दोनों ही चीज़ों को हम डाल करके हल्का सा इनको फ्राई कर लेते हैं, यानी कि हल्का सा कुक करेंगे। इतना हमें कुक करना है कि इसमें से जो ऑयल हमने डाला है ना वो अलग हो जाए और ये एकदम सॉफ्ट से हो जाए, क्योंकि बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं तो ज़्यादा इसमें टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इसी के साथ में हमने थोड़ा सा सूखा धनिया इसमें डाल दिया है, लगभग एक छोटा चम्मच जितना ही हमने सूखा धनिया ऐड किया है। अब इसमें स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा ना करें क्योंकि इसमें हम बटर का भी यूज़ करने वाले हैं तो वो भी सॉल्टेड होता है, इस वजह से। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है। लाल मिर्च की मात्रा आप थोड़ी सी कम ही रखें कि बच्चों को तीखा ज़्यादा ना लगे, इस वजह से। और थोड़ा सा इसमें हमने डाला है पाव भाजी मसाला। वैसे तो आप इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उसका फ्लेवर भी इसमें काफ़ी अच्छा जाता है, लेकिन जो पनीर घोटाला है उसके अंदर पाव भाजी मसाले का जो टेस्ट आता है वो ज़्यादा बेटर जाता है। अगर आप इसको पाव के साथ में एंजॉय करना चाहें तो आप फिर पाव भाजी मसाला डालें, और रोटी या पराठे के साथ खाना चाहें तो फिर आप गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद में हम लोग इसमें ऐड करें थोड़ा सा पानी, लगभग लगभग आधा गिलास जितना पानी इसमें ऐड किया है। बाकी जो पानी की क्वांटिटी है ना वो इस पर डिपेंड करती है कि आपको कितनी लिक्विड इसमें पसंद है, क्योंकि बाद में गाढ़ी भी हो जाएगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मैंने आधा गिलास जितना इसमें पानी फ़िलहाल ऐड कर दिया है, ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में और भी ऐड कर सकते हैं। इसको अब हमें थोड़ी देर के लिए पकाना है जब तक पानी में बॉईल नहीं आता है और ये थोड़ी सी सॉफ्ट नहीं हो जाती हैं सारी सब्जियाँ। अब पानी में बॉईल आने लग गया है तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे इस वक्त, और उसको थोड़ी सी देर के लिए हमें पकाना है अब।
और अब इसके बाद में हम इसमें ऐड कर रहे हैं लगभग एक बड़ा चम्मच जितना बटर। मैंने आपको बताया था ना कि बटर भी हम ऐड करेंगे, जिससे कि क्या होगा, फिर सॉल्ट इसमें और भी ऐड हो जाएगा। इस वजह से हमें स्टार्टिंग में सॉल्ट थोड़ा सा कम ही ऐड करना है। और सॉल्ट बटर की मात्रा आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है, इस वजह से डालना होता है। यहाँ पर हमने 100 ग्राम पनीर को अच्छे से ग्रेट करके ले लिया है। पनीर को ग्रेट करने के बाद में अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देंगे पूरे मिक्सचर के साथ में, क्योंकि हमारी जो सब्जियाँ हैं वो पक चुकी हैं। तो आप पहले एक बार सब्जियों को चेक कर लें कि वो पकी हैं या नहीं। अगर वो नहीं गली हैं तो थोड़ा सा उनको और पका लें और इसको अच्छी तरीके से हमें अभी मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद में सिर्फ एक मिनट के लिए हमें इसको पकाना होगा, क्योंकि पानी हमारा पहले ही पक चुका है, सभी चीज़ें पहले पक चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे चीज़ को ग्रेट करके। हमने यहाँ पर प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया, इसको ग्रेट करके डाल दिया है। और चीज़ का फ्लेवर ना पनीर घोटाला के अंदर काफ़ी अच्छा जाता है, तो आप इसकी मात्रा थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो क्यूब्स को ग्रेट करके डाल दिया है। आप इसकी मात्रा तीन क्यूब्स, चार क्यूब्स तक, तक भी कर सकते हैं, यानी कि आपकी पसंद है आप कितना इसमें ऐड करना चाहें। अच्छे से हमने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब इसमें कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। आप इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं और हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आप दोनों भी ऐड कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। और अब आप इसमें देख सकते हैं कि ऑयल वगैरह बिल्कुल निकल चुका है, बटर मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप। ये डालना बहुत ज़रूरी है, इसी से इसका फ्लेवर निकल के आएगा। अगर आप इसको भूल जाएंगे ना तो फ्लेवर थोड़ा कम आएगा, तो इसको आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। इसके बाद हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है, यानी कि पनीर घोटाला बनकर के तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो मैंने इसको पाव के साथ भी सर्व किया है, आप इसको kulche के साथ में सर्व कर सकते हैं, आप इसको पराठे के साथ में भी सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ भी इसको एंजॉय किया जा सकता है, या फिर ब्रेड के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और इसके हम बटर के साथ में इसको सर्व कर रहे हैं, आप चीज़ के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। और अभी वीडियो को बंद नहीं करना है, आगे हमें किचन टिप भी देखनी है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पाव का पीस लेंगे और उसको हम अपने पनीर घोटाला के साथ में इंजॉय करेंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा था, सच में दोस्तों बहुत टेस्टी भी है और बनाने में बहुत आसान भी है, सिर्फ दस मिनट में ही बन जाता है। तो वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। साथ में
अपनी किचन टिप देखते हैं। जब भी हम कोई चीज़ तलते हैं तो तेल काला पड़ जाता है, उसे साफ़ करने के लिए पहले तेल को ठंडा कर लें पूरी तरीके से और उसके बाद में तेल को दोबारा गर्म करके उसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर दें। इससे क्या होगा, तेल बिल, बिल्कुल साफ़ हो जाएगा एकदम पूरी तरीके से। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, साथ में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye.